नमस्कार दोस्तों मैं ललीता अगरबाल पियसे सिंबले सिंग्स ओडियो टीम कुलकाता से बोल रहे हूँ पिछले ओडियो में हमने जाना कि मिसेज वॉल्टर अपने व्यक्तिकत पत्र में टौरकुम जी को बताती है कि क्राइस्ट की उर्जा को धर्टी पर लाने के लिए विशिस्ट तरह के ध्यान किस तरह किये जाएं ओडियो नमबर 92 में हम इसी घटना को आगे बढ़ाते हैं वह लिखती हैं दिके के भौतिक शरीर को छोड़ने पर या हो भी सकता है या नहीं भी किसी भी केस में या उनके आश्रम के साथ उनके काम को प्रभावित नहीं करता सिवाए इसके कि वह इस काम को और आगे बढ़ाएं कई सालों से मुझे ऐसा लगा है कि दिके इस काम के लिए शायद तैयारी कर रहे होंगे अच्छा अगर तुम्हारे उपर अटैक होतू तो मत्य बिंदू पर अपना स्थान ले लेना जैसा कि मैंने तुम्हें ध्यान में बताया और वहां से आवश्यक काम करना अगर जरूरत पड़े तो विशिस्ट काम भी करना ज्यादातर इस बिंदू पर चेतना में स्थित होने के जोरत है अटैक अपने आप गुजर जाएगा मेरे केस में एक लंबा प्लैन किया हुआ अटैक था और चुकि डार्क फोर्सेस के धोके बाजी के सुख्ष्म तरीकों के जानकारी का मुझे कोई अनुभव नहीं था ये आ गए थे इनान इने हिलाना मुश्किल है और इन डार्क फोर्सेस के अटैक के विभिन तरीकों का अधिकतम विनाश होना ही चाहिए सबसे पहले स्पिरिच्वल विल को आश्रम और क्राइस्ट के माध्यम से तुम तक पहुँचाया जाता है स्पिरिच्वल विल का विनाशकारी एस्पेक्ट भी उप्योग मिलाया जाता है उसके बाद श्रिस्य अपने निर्धारे संबंधों के आधार पर spiritual will के दोनों aspect तक पहुँ सकता है मेरे पास group के लिए कुछ extra करने का समय बहुत कम रहा है जैसे कि DDT के लिए lessons पर काम करना जो भी मैंने दूसरों पर होने वाले तीन attacks को block किया है जहां तक मुझे याद आता है मैंने एक लेटर के द्वारा last year group को इसके बारे में बताया था आप मेंसे कोई भी अगर व्यक्तिकत रूप से कुछ भी प्राप्त करते हैं जैसे visions, कोई आवाज, telepathic invitations, इत्यादे बिना मुझे पूरे जानकारी दिये उस पर कोई क्रिया मत करियेगा मेरे उपर हुए attacks के लीडर ने इस तरह का कई काम किया है सदस्यों के सामने यह दर्शाकर कि वे उनके मास्टर है यह डिके के आस्रम के disciple और astrology और दूसरे विश्यों पर अपने उपदेश देते हैं यहां तक कि मास्टर्स के radiation की सुगंद को भी duplicate किया जा सकता है यह बहुत सुक्ष्म कारी है लेकिन अब मैं इन में अंतर कर सकती हूँ मैं बहुत खोश हूँ कि तुमने हमारे नए सदस्य के बारे में कहा मिसेज सो एंड सो मिसेज वोल्टर ने उनका नाम ब्लैंक छोड़ा है चुकि मैंने ग्रूप के कुछ लोगों को व्यक्तिगत तौर पर लिखा था मैं उनसे एक welcoming note लिखने का निवेदन कर रही हूँ यह भी कि वे अपने pre-husband की recent death के बारे में भी brotherly mention करें उन्हें ग्रूप के प्रेम और strength की जरूरत है और इस समय अपने soul brothers की भी जब उन्होंने मुझे लिखा कि क्या वा ग्रूप में पूरी तरह participate कर सकती है उस समय उनके husband बीमार थे और वह भी अपनी पतनी के पूरी तरह एक participating member बनने के लिए इच्छुक थे इसलिए तुम देख पा रहे हो कि एक आध्यात्मिक रूप से वे बहुत करीब थे क्या तुम जितनी जल्दी संभव हो उन्हें लिखोगे वो अपने आंतरिक जीवन में बहुत अंतर मुखी हैं लेकिन दूसरी तरह बहुत outgoing भी हैं डिडिटे में किसी को एक स्थान पर रखने के बारे में guiding group और मेरे दिमाग में एक लंबे समय से था हाले में उन्होंने बहुत अच्छे नंबरों से second burning ground पास किया है और जब मैं California में थी first November को मैंने उन्हें तीन बार देखा और उनसे इस स्थान को ग्राण करने के लिए तीन बार निवेदन किया उन्होंने स्विकार किया लेकिन जैसा कि मैंने पहले लिखा है मेरे पास कुछ भी करने का बहुत कम समय रहा है सिवाए इसके कि मैं attacks का ध्यान रखूँ और उन्हें overcome करूँ जहां तक communication के बात है मुझे DDT को neglect करना पड़ा वह साथ में आ रहे हैं और उन्हें शायद बाद में काम में लाया जाए उन्हें अपना जीवन यापन करने के लिए अपनी आंतरिक शक्ति की सीमाओं तक काम करना है वह इस कारे को बहुत gracefully करती है और साथ ही अपने subjective side को भी handle करती है लेकिन उनके पास papers और लंबी reports लिखने का समय बहुत कम है उनका अनुभव इससे कहीं गहरा है वर्तमान में और कुछ समय से मैं उन्हें कई वर्षों से जानती हूँ और school में उनके पहली secretary थी जिससे उन्होंने शादी के पहले join किया था लेकिन तुम्हारे सुझाओं के लिए तुम्हें धन्यवाद यह मेरे प्रती व्यक्तिगत रूप से समवे दन्शील होना है यह अभी कि कभी कभी उन्हें कुछ आश्चर जनक चीजे प्राप्त होती है जो मेरे दिमाग में चल रही है नियोर्क हेट क्वार्टर्स पर एरकिन स्कूल के विभाजन पर मैं तुम्हें बाद में लिखूंगी हमेशा तुम्हारी मरियन पोस्ट स्क्रीप्ट हाँ तुम्हारे अपने ग्रूप को लिखने की मेरी पूरी इच्छे है कि मैं कब इस पर अच्छे तरह ध्यान दे सकती हूँ क्या तुम उन्हें गोपनी उपदेश देते हो जैसे की ध्यान इत्यादी इसके काम के बारे में मेरे जानकारी बहुत कम है इसलिए उनके प्रिपेर या काम के बारे में लिखना बहुत कठीन है शायद तुम मुझे ज्यादा बता सको यह पत्र और यह चैप्टर यहीं खत्म होता है हम एक नए चैप्टर के शुरुआत करेंगे जिसका नाम है यूनाइटेट स्टेट्स में पहुँचना यह 13 अप्रेल 1959 के बात है कि हम एक इटालियन शिप में नियॉयोर्क पहुँचे यात्रा हमारे लिए बहुत कठीन थी जहाज पर हर व्यक्ति जहाज के कारण बीमार हो जाने वाला था अमेरिकन्स, इटालियन, फ्रेंच और बाकी राष्टों के लोग भी सेम सी सिकनेस के शिकार थे आंतिम दस दिनों की यात्रा में सिर्फ मैं और मेरे दो बेटे ही शिप के डाइनिंग रूम में अपना भोजन ले पाए जब हम समुद्र पर थे हमें दो बार देख पर बुलाया गया ताकि हम निकलने के लिए अपनी लाइफ चैकेट्स पहले और शिप को छोड़ देने के लिए तयार हो सके विशाल तरंगे उठ रही थी कई बार हमारा शिप पानी की दो बड़ी दिवारों के बीच फस गया था एक सामने और एक शिप के पीछे किसी तरह हम नियोर्क पहुँचे मेरा ब्रादरिल लॉपोर्ट पर हमारा इंतजार कर रहा था वह हमें एक चाइनीज रिस्टोरेंट मिले गया जहां हमने सबसे स्वादिस्ट खाना खाया उसके बाद हम बॉस्टन गए नियोर्क शहर मेरे लिए बहुत अमेजिन था यह योरोप से काफी अलग था मैं सिर्फ वहां के इमारतों से प्रभावित नहीं था बलके वहां के ट्रैफिक और सिटी लाइट से भी प्रभावित था पहांच दिन बॉस्टन में रहने के बाद अपने एक फैमिली फ्रेंड की साहता से मैंने विएस यूएस में अप्लाई किया मौसम विभाग में काम के लिए कुछी दिनों बाद मैंने परिक्षा दी और पास कर गया दूसरे एप्लिकेशन में मेरी राश्टीता को लेकर एक प्रश्ण था जब उन्हें पता चला कि मैं अमेरिकन सिटिजन नहीं हूँ मेरा एप्लिकेशन रद कर दिया गया और मुझे कहा गया कि मैं वहां काम नहीं कर सकता आज के लिए इतना ही अगले ओडियो में हम इसी घटना को आगे बढ़ाएंगे तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत आभार आपका दिन शुभ हो